नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में एक हजार दो सौ उन्नासी व्यवसायी अनुदेशकों की भर्ती के लिए आवेदन शुरू। सीएम नीतीश ने दी Ganesh Chaturthi की शुभकामनाएं। चुस्त दुरुस्त व स्मार्ट दिखेंगे ट्रैफिक व्यवस्था में तैनात पुलिसकर्मी। आदित्य एल एक की पृथ्वी की कक्षा से संबंधित चौथी प्रक्रिया सफलतापूर्वक पूरी। आज के दिन युवराज सिंह ने किया था कारनामा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में एक हजार दो सौ उन्नासी व्यवसाय अनुदेशकों की भर्ती के लिए आवेदन शुरू। Bihar सरकार के नियोजन एवं प्रशिक्षण निदेशालय के अंतर्गत विभिन्न औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में विभिन्न व्यवसायों के लिए व्यवसायी अनुदेशक के एक हजार दो सौ उन्यासी रिक्त पदों के लिए आज से आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। ऐसे में वे उम्मीदवार जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह बीटीएससी की आधिकारिक website B T S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 18 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो बता दें कि बीटीएससी के द्वारा फिलहाल आईटीआई Trade Instructor की भर्ती के लिए संक्षिप्त सूचना में योग्यता को लेकर कोई जानकारी साझा नहीं की गई है, लेकिन जुलाई अगस्त में पूरी की एक अन्य भर्ती की अधिसूचना के मुताबिक इस भर्ती के लिए वे ही उम्मीदवार आवेदन कर सकेंगे जिन्होंने रिक्तियों से संबंधित ट्रेड में राष्ट्रीय शिक्षुता प्रमाण पत्र या राष्ट्रीय व्यवसाय प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो और संबंधित कार्य का कम से कम तीन वर्ष का अनुभव हो। सीएम नीतीश ने दी Ganesh Chaturthi की शुभकामनाएं। आज यानी कि 19 सितंबर को Ganesh Chaturthi है। मालूम हो कि यह पर्व हर साल भाद्रपद महीने की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाई जाती है और पूरे 10 दिन तक चलती है और फिर 10 दिनों के बाद भगवान गणेश की विदाई कर दी जाती है, जिसे अनंत चतुर्दशी और गणेश विसर्जन भी कहते हैं। वहीं आज Ganesh Chaturthi के मौके पर Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा सभी को बधाई एवं शुभकामनाएं दी गई है। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा है कि Ganesh Chaturthi के अवसर पर प्रदेश एवं देशवासियों को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। इस अवसर पर राज्यवासियों एवं देशवासियों के लिए सुख, शांति और समृद्धि की कामना है। Ganesh Chaturthi को सब लोग आपसी भाईचारे, पारस्परिक प्रेम एवं सामाजिक सद्भाव के साथ शांतिपूर्ण ढंग से मनाएं। चुस्त दुरुस्त व स्मार्ट दिखेंगे ट्रैफिक व्यवस्था में तैनात पुलिसकर्मी। अब राज्य की ट्रैफिक व्यवस्थाओं में तैनात पुलिसकर्मी चुस्त दुरुस्त व स्मार्ट दिखने वाले हैं। दरअसल Bihar पुलिस के द्वारा राज्य के सभी जिलों के एसपी को निर्देश देते हुए कहा गया है कि अब ट्रैफिक पुलिस बल में 70% नियमित व प्रशिक्षित पुलिसकर्मी को और 30% होमगार्ड के जवानों को रखा जाए। बता दें कि ऐसा निर्णय इसलिए लिया गया है क्योंकि ट्रैफिक प्रबंधन में जटिलताओं को देखते हुए फिट पुलिसकर्मियों की जरूरत होती है, लेकिन पुलिसकर्मियों की संख्या कम होने से ट्रैफिक रेगुलेशन में अप्रशिक्षित होमगार्ड जवानों को लगाया गया है। इसी को लेकर अब धीरे धीरे होमगार्ड को रिप्लेस करते हुए उनकी जगह फिट पुलिसकर्मी को रखने का काम किया जा रहा। ऐसे में ट्रैफिक व्यवस्था में तैनात होमगार्ड को गृह रक्षा वाहिनी में वापस भेज दिया जाएगा।
सीएम नीतीश ने की ग्रामीण कार्य विभाग के कार्यों की समीक्षा। बीते दिन Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा एक अने मार्ग स्थित संकल्प में ग्रामीण कार्य विभाग की समीक्षा बैठक की गई। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों को कई दिशा निर्देश भी दिए। बता दें कि बैठक में मुख्यमंत्री के द्वारा कहा गया कि बेहतर सड़क होने से लोगों का आवागमन आसान होता है। ग्रामीण पथों का बेहतर रखरखाव विभाग द्वारा ही कराएं। इसके लिए आवश्यकता अनुसार अभियंताओं और तकनीकी कर्मियों की शीघ्र नियुक्ति कराएं। विभाग के अभियंता पथों के निर्माण और मेंटेनेंस के लिए जिम्मेदारी पूर्वक कार्य करेंगे तो बेहतर सड़कों का निर्माण होगा और सड़कें मेंटेन भी रहेंगी। उन्होंने कहा कि संसाधनों की जो भी आवश्यकता होगी उसे पूरा किया जाएगा। निर्माण के साथ साथ मेंटेनेंस को लेकर पथों का स्तरीय निरीक्षण अभियंता करते रहें। ग्रामीण कार्य विभाग बचे हुए टोलों के लिए भी पथों का निर्माण कार्य जल्द पूर्ण कराएं ताकि उनकी संपर्कता सुलभ हो सके। ग्रामीण इलाकों में जिन पथों की चौड़ीकरण की आवश्यकता है उसका आकलन कर उस पर काम करें। क्षतिग्रस्त पथों का पुनर्निर्माण कार्य भी तेजी से कराएं। मुख्यमंत्री ग्रामीण टोला संपर्क योजना तथा अन्य निर्माणाधीन पथों का निर्माण तेजी से पूर्ण करें। उन्होंने कहा कि राज्य में हम लोगों ने बेहतर सड़क और पुल पुलियों का निर्माण कराया है। किए गए कार्यों को लोगों को बताएं जिससे उन्हें पता चले कि राज्य सरकार द्वारा अपने संसाधन से बेहतर ग्रामीण पथों का निर्माण कराया गया और उसकी देखभाल की जा रही है। आदित्य एल एक की पृथ्वी की कक्षा से संबंधित चौथी प्रक्रिया सफलतापूर्वक पूरी। सूर्य का अध्ययन करने के लिए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के द्वारा अंतरिक्ष में भेजे गए पहले अंतरिक्ष मिशन आदित्य एल एक को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल आदित्य एल एक के द्वारा पृथ्वी की कक्षा से संबंधित चौथी प्रक्रिया सफलतापूर्वक पूरी कर ली गई है। इस बात की जानकारी भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर दी गई है। इसरो ने ट्वीट कर लिखा है कि आदित्य एल एक मिशन सूर्य पृथ्वी एल एक बिंदु की ओर प्रस्थान ट्रांस लैग्रेंजियन पॉइंट एक इंसर्शन पैंतरेबाजी सफलतापूर्वक की गई है। अंतरिक्ष यान अब एक प्रक्षेप पथ पर है जो इसे सूर्य पृथ्वी एल एक बिंदु पर ले जाएगा। इसे लगभग 110 दिनों के बाद एक प्रक्रिया के माध्यम से एल एक के पास की कक्षा में स्थापित किया जाएगा। यह लगातार पांचवी बार है जब इसरो ने किसी वस्तु को किसी अन्य खगोलीय पिंड या अंतरिक्ष में स्थान की ओर सफलतापूर्वक स्थानांतरित किया है। ज्ञान भवन में कल से लगेगा सरस मेला। कल यानी कि 20 सितंबर से Bihar की राजधानी पटना में स्थित ज्ञान भवन में Bihar ग्रामीण जीविकोपार्जन प्रोत्साहन समिति जीविका द्वारा सरस मेला के पहले संस्करण का आयोजन किया जा रहा है, जो 27 दिसंबर तक चलने वाला है। अगर इस मेले के समय की बात करें तो यह मेला सुबह 10 बजे से रात 8 बजे तक चलेगा, जिसमें प्रवेश करने के लिए लोगों को किसी प्रकार की कोई शुल्क नहीं चुकानी पड़ेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मेले में इक्कीस राज्यों के द्वारा कुल 135 स्टॉल स्वयं सहायता समूह द्वारा लगाए जाएंगे, जिसमें Bihar के अड़तीस जिलों की जीविका दीदी के द्वारा भी अपने उत्पादों के स्टॉल लगाने का काम किया जाएगा। वहीं इसके अलावा महिला विकास निगम और महिला उद्योग संघ के द्वारा भी स्टॉल लगाए जाएंगे।
सहायक अभियोजन पदाधिकारी का साक्षात्कार तीन अक्टूबर से। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित की गई सहायक अभियोजन पदाधिकारी की परीक्षा में शामिल हुए थे तो यह खबर आपके लिए है। दरअसल तीन अक्टूबर से सहायक अभियोजन पदाधिकारी की परीक्षा में मेंस में सफल होने वाले अभ्यर्थियों के लिए साक्षात्कार का आयोजन किया जा रहा है। वहीं दूसरे चरण का साक्षात्कार तीस अक्टूबर से तीन नवंबर तक आयोजित होने वाला है। ऐसे में वे अभ्यर्थी जो साक्षात्कार में भाग लेने वाले हैं और उन्होंने मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन एवं डॉक्यूमेंट की हार्ड कॉपी आयोग कार्यालय में नहीं दी है तो वे बाईस सितंबर से तीस सितंबर तक आयोग के पोर्टल पर जाकर अपलोड कर सकते हैं। वहीं साक्षात्कार के दौरान अपलोड किए गए डॉक्यूमेंट की दो सेट फोटोकॉपी लेकर जानी अनिवार्य होगी। राधाचरण सेठ के बेटे को ईडी ने किया गिरफ्तार। प्रवर्तन निदेशालय के द्वारा prevention of money laundering act के तहत कार्रवाई करते हुए जेडीयू एमएलसी राधाचरण सेठ के बेटे कन्हैया प्रसाद को गिरफ्तार कर लिया गया है। दरअसल एमएलसी के बेटे कन्हैया प्रसाद को ईडी ने पूछताछ के लिए पटना स्थित अपने ऑफिस में बुलाया था। उस बीच अधिकारियों ने कई सवाल पूछे, कई कागजात दिखाए जो रुपयों के लेन देन और अवैध तरीके से किए गए इन्वेस्टमेंट से जुड़े थे। लेकिन मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार ईडी के द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब कन्हैया प्रसाद के द्वारा सही तरीके से नहीं दिया जा रहा था। ऐसे में घंटे बीत जाने के बाद असंतुष्ट ईडी की टीम के द्वारा कन्हैया प्रसाद को गिरफ्तार कर लिया गया, जिसके बाद आज उनकी पेशी स्पेशल कोर्ट में होने वाली है। Bihar में मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के लिए आवेदन शुरू। अगर आप भी उद्यमी बनने का सपना रखते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Bihar सरकार द्वारा संचालित मुख्यमंत्री उद्यमी योजना में आवेदन के लिए पोर्टल खुल चुका है। ऐसे में इच्छुक उम्मीदवार तीस सितंबर दो हज़ार तेईस तक अपना आवेदन कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना के लिए लाभ लेने वाले व्यक्ति की न्यूनतम आयु अठारह वर्ष तो वहीं अधिकतम आयु पचास वर्ष होनी चाहिए। इसके लिए आवेदन करने के लिए उम्मीदवार के पास आधार कार्ड, पैन कार्ड, शैक्षणिक योग्यता का प्रमाण पत्र, मैट्रिक का अंक पत्र, अनिवार्य रूप से जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र, बैंक खाता और कैंसिल चेक और फोटो होना अनिवार्य है। मालूम हो कि इस योजना के तहत सरकार की ओर से 10 लाख रुपए दिए जाते हैं, जिनमें से 5 लाख रुपए अनुदान के रूप में दिए जाते। बेगूसराय से जुड़े अनियमितता के मामले में Bihar सरकार से जवाब तलब। पटना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के विनोद चंद्रन की अध्यक्षता वाली खंडपीठ के द्वारा बेगूसराय के प्रखंड अध्यक्ष द्वारा कथित रूप से सड़क निर्माण मामले में बरती गई अनियमितता के मामले को लेकर मोहम्मद अशरफ द्वारा दायर याचिका पर सुनवाई की गई। इस दौरान कोर्ट के द्वारा इस मामले पर राज्य सरकार से जवाब तलब किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि याचिकाकर्ता के अधिवक्ता सरोज शर्मा के द्वारा यह बताया गया कि पहले से बनाए गए रोड को ही बनाए गए रोड के तौर पर बताया गया है। इसको लेकर संबंधित जिलाधिकारी और बीडीओ के समक्ष अभ्यावेदन भी दिया गया था। मालूम हो कि यह मामला वर्ष दो हज़ार बाईस-तेईस से जुड़ा हुआ है। इस योजना के तहत दामोदरपुर पंचायत के वार्ड नंबर तीन में सड़क निर्माण के लिए इसे पारित किया गया था। अब इस मामले पर अगली सुनवाई चार सप्ताह बाद की जाएगी।
इंजीनियरिंग और पॉलिटेक्निक कॉलेजों में ये छात्र नहीं दे पाएंगे परीक्षा। राज्य के सभी इंजीनियरिंग और पॉलिटेक्निक कॉलेजों में अब उन बच्चों को एग्जाम नहीं देने दिया जाएगा जिनकी उपस्थिति 75% ना हो। दरअसल इसको लेकर विज्ञान प्राविधिकी एवं तकनीकी शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के इंजीनियरिंग और पॉलिटेक्निक कॉलेजों में 75% उपस्थिति अनिवार्य कर दी गई है और इसको लेकर सभी कॉलेजों को सख्त निर्देश भी दे दिए गए हैं। वहीं वैसे छात्र जो स्वास्थ्य कारणों से इस अवधि में विद्यालय में अनुपस्थित रहते हैं और पचहत्तर प्रतिशत उपस्थिति हासिल नहीं कर पाते तो उनके मामले में प्राचार्य स्वयं छानबीन कर निर्णय लेने में सक्षम रहेंगी। बता दें कि विभाग की ओर से जारी पत्र में यह भी कहा गया है कि इस व्यवस्था को लागू करने के लिए Bihar अभियंत्रण विश्वविद्यालय राज्य प्राविधिकी शिक्षा पार्षद की ओर से भी एक दिशा निर्देश जारी किया गया है। मुख्यमंत्री Nitish kumar की कैबिनेट बैठक आज। आज यानी कि 19 सितंबर को शाम साढ़े चार बजे से Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar की कैबिनेट की बैठक की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि आज के इस बैठक में विभिन्न विभागों से जुड़े कई एजेंडों पर मुहर लगाए जाएंगे। बता दें कि यह बैठक मुख्य सचिवालय के कैबिनेट हॉल में चल रही। मालूम हो कि इससे पहले कैबिनेट की बैठक 5 सितंबर को हुई थी, जिसमें कुल 32 एजेंडों पर मुहर लगाई गई थी, जो कि काफी महत्वपूर्ण एजेंडे थे। ऐसे में यह उम्मीद की जा रही है कि आज हो रही इस कैबिनेट की बैठक में भी कई महत्वपूर्ण एजेंडों पर मुहर लगाई जा सकती है। लेकिन इन सब के अलावा आज कैबिनेट बैठक में सबकी नजर नौकरी और रोजगार को लेकर सरकार क्या फैसला लेती है, इस पर रहने वाली है। Bihar ने झारखंड से फिर मांगा पेंशन मद का बकाया। पिछले 22 सालों से Bihar और झारखंड के बीच पेंशन विवाद चल रहा है। इसी कड़ी में अब एक बार फिर से Bihar के द्वारा झारखंड को पत्र लिखा गया है, जिसमें पेंशन मद का बकाया राशि आठ सौ सैंतालीस करोड़ रुपए की मांग की गई है। बता दें कि वित्त विभाग के द्वारा केंद्रीय गृह मंत्रालय दोनों राज्यों के महालेखाकार और झारखंड सरकार को पत्र लिखकर इस मामले को सुलझाने के लिए आग्रह किया गया है। लेकिन इसको लेकर झारखंड की ओर से शुरू से दावा किया जा रहा कि मद में अधिक राशि दी जा चुकी है। दरअसल यह मामला वर्ष 2000 का है, जब Bihar से अलग होकर झारखंड अलग राज्य बना था, जिसके तहत दोनों राज्यों के बीच पेंशन दायित्व का बंटवारा कर्मचारियों के अनुपात में करने का प्रावधान था। Bihar झारखंड से इसी आधार पर पेंशन दायित्व का 33% मांग रहा है, जो झारखंड के द्वारा देने से मना किया जा रहा, क्योंकि उनका मानना है कि झारखंड जनसंख्या को आधार मानकर पेंशन दायित्व मात्र 25% भुगतान होगा। इंडिया गठबंधन में रार को लेकर Sushil kumar modi का दावा। Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद Sushil kumar modi के द्वारा एक बयान जारी कर यह बताया गया है कि इंडिया गठबंधन में सीटों को लेकर रार बढ़ने वाली है। उन्होंने कहा कि दिल्ली में विपक्षी गठबंधन की हुई बैठक के बाद दरार दिखने लगा और अब ये दरार टिकट बंटवारे के दौरान और भी चौड़ी हो जाएगी। कांग्रेस का अन्य दलों की राय लिए बिना भोपाल रैली स्थगित करना, 14 न्यूज एंकरों के बहिष्कार पर Nitish kumar का अलग स्टैंड लेना इस बात के संकेत है। उन्होंने कहा कि माकपा ने समन्वय समिति की बैठक में अपना प्रतिनिधि नहीं भेजा। उसने एक तरफा निर्णय लिया कि पार्टी केरल में कांग्रेस से और पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी से कोई समझौता नहीं करेगी। क्या यही विपक्षी एकता है?
आज के दिन युवराज सिंह ने किया था कारनामा। आज यानी कि 19 सितंबर का दिन युवराज सिंह के खास दिनों में एक है। दरअसल आज के दिन ही युवराज सिंह के द्वारा डरबन का किंग्समीड मैदान और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में ब्रॉड के खिलाफ छह गेंदों में छह छक्के जमाए गए थे और महज बारह गेंदों पर अर्धशतक ठोक दिया था, जो अभी भी वर्ल्ड रिकॉर्ड है। मालूम हो कि जब यूवी क्रीज पर आए तो उस दौरान सिर्फ तीन दशमलव पाँच ओवर का खेल बचा हुआ था। इस दौरान युवराज सिंह और एंड्रयू फ्लिंटॉफ के बीच कुछ छोटी विवाद भी हुई थी, लेकिन लेकिन उसके बाद यूवी के सामने गेंदबाज स्टुअर्ट ब्रॉड थे। ऐसे में युवराज ने तूफानी अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए छह गेंद पर छह सिक्स लगाए और इसी के साथ उन्होंने महज बारह गेंदों पर अर्धशतक ठोक कर नया इतिहास भी कायम किया था। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है भान प्रकाश मौर्य, गोनर शर्मा, मोहम्मद फहीम, उमेश ऋषिदेव, रंगीला भान प्रकाश, अनवर करीम खान, नंद कुमार सिंह, सुभाष प्रकाश, राजकिशोर महतो, धनंजय कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, वेद प्रकाश सिंह, कपिल देव शाह, कुश कुमार यादव, रहमान खलील। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, Bihar के विद्यालय कॉलेजों में छात्रों की पचहत्तर प्रतिशत उपस्थिति अनिवार्य होने को लेकर आप क्या कहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।